जी हाँ इस बार की दिवाली है वाकई खुश हो वाली है और इसलिए हमने इस दिवाली का टैग लाइन यही रखा है दिवाली खुश हो वाली है इस बार किसी को किसी से कोई कम्प्लेन नहीं शिकायत नहीं बिजनिस अच्छे चल रहे हैं एकोनोमी मजबूत है और दुनिया बन में चाहे कुछ भी और भारत के इन्वेस्टर्स इस वक्त बहुत खुश है क्योंकि इस बार सब ने पैसा बनाया और विशेश कर इस बार रि मजबूती का खुशों बरा रहेगा आगे क्या डायरेक्शन है कहां आपको निवेश करना है और किस तरह की आगे बाजार की एकोनोमी की और दुनिया पर की चाल रहेगी इस पर है हमारा ये दिवाली का बहुत खाष्यों दिवाली से दिवाली तक और बाजार के चार जाने माने दिगज मेरे साथ कारिकर में होने ही शामिल, कॉटक मीचोर फंड के ग्रूप प्रेसिडेंट और मेंजिंग डिरेक्टर निलेश शाह साथ हैं, हमारे साथ, अबेकस एसेट मेनेजर के फाउंडर सुनील सिंगानिया साथ हैं, और साथ ही, MK Ventures के फाउंडर मधुक एला साथ और हैलेश केपिरिल के फाउंडर समीर अरणार साब, आप सब का बहुत-बहुत स्वागत है, स्टूडियो में चार इतने बड़े धुरंदर को एक साथ देखना अपने आप में दिवाली गिफ्ट है, तो आप लोग आए हैं, आपका बहुत-बहुत शुक्रिया और आप सो को दिवाली की बहुत-बहुत शुपकामना है, और पिछला पूरा साल आप लोगों ने जम कर मेहनत की है, बहुत पैसा हमारे हिंदुस्तान के इन्वेस्टर्स के लिए बना कर दिया, इसके लिए बहुत-बहुत धन्यावार आपको, मदल सर, यह तो मतलब घजबी हो गया, पिछली दिवाली से इस दिवाली तक, इतना मूर महूल बैसरी ने, बहुत ही अच्छा है, जैसे आपने बोला कि, खास करके खुशी की बात यह है कि, इसमें रिटेल इन्वेस्टर्स ने फर्स्ट टाइम रियल में स्टॉक मार्केट में, मैं बोलता हूँ, पैसा कमाया, कोवीड के टाइम हो सकता है, काम के अभाव में, लोग स्टॉक मार्केट से जुड़े थे, पर वो समय से जो भी आदमी जुड़ा है, I think last 2-3 साल, मैं बोलूँ क्यों पिछली दिवाली से अभी दिवाली तक ही नहीं, मैं बोलूँगा, कोवीड का जो लोग बना, उससे अभी तक के, इस्टॉक मार्केट में, काफी अच्छा समय रहा है, ब्रॉड इंडाइसेस में इतना नहीं दिखता है, ज्यादा विजिबल है, मिट कैप, स्मॉल कैप शेरों में, अगर ब्रॉड इंडाइसेस की बात करें, तो लाज दो साल में, निफ्ट में तो मेरली 5% भी रिटर नहीं है, पर डीपर अगर जाओ आप, तो बहुत सारे श चार गुना, दस गुना, बीज गुना पैसा हुआ है, और इस तरीके के क्वालिटी के शेर सी रिटर इंवेस्टर के पास रहते हैं, और वो क्लिरली विजिबल है, इस कॉन्फिडेंस में, गोरे तो बेशते ही जा रहे हैं, लास्ट कितने 18-18 महीने, दो साल से बेशते ही पर जो पैसा मुच्वल फंट में आ रहा है, वो भी रिटेल इंवेस्टर के थुवा रहा है, और जो रिटेल इंवेस्टर का पाटिसिपेशन अपने को ओर और दिख रहा है, नमबर आप दीमेट अकाउन भी 12-30 क्रोड हो गए, तो बहुत ही खोशी की बात है कि रिटेल इसे इस बार रियल में जिसको फेट था, इसे रियल में पैसा बनाए है, और इस बार रिटेल इंवेस्टर के एकसाइटमेट से ही हम F.I.S.A.D.I.E. बनने की कोशिश में लगे हुए थे 2-2 साल से, लेकिन हिंदुस्तान के बादरों में मूचल फंट रौंच करना एकदम सही सही वक्त है, इस वक्त आपके लिए, वो सही बात तो हर वक्त ही कह सकते है कि बड़े सालों तक सही होगा, लेकिन हमारे लिए क्योंकि हम तो ड़ाई साल से वेट करें थे, अम इंतिजार पूरा हुआ, तो जस्ट इन टाइम आगया कह सकते हैं, निलेश भाई, आम तो पर जनरली शिकाय ते रहती है कि लार्ज के बढ़ जाता है, मिटकेप स्वाल के शेवरों में भाव, बारह जार की निफ्टी में आठाजार के होते हैं, इस बार जिसे मदूसर वतारत है, मुश्किल से पांच परसें, दस परसें के रिटन दो साल में बने हैं, निफ्टी वगिरा में बड़े इंडेक्स में, लेकिन मिटकेप स्वाल केप शेवरों में जो बढ़िया तेजी बनी है, आपके भी इतने रिटेल इन्वेस्टर्स हैं, पूरे मुचल फंड में, आपके फंड में भी तगड़े रिटन दिया हैं, क्या वाकए में इस बार ज्यादा से आजकल जब मार्केट में गिरावट होती है, लोग हमें फोन करके बूलते हैं, डरना मत, पूरे चाहे जितना बेच दे, हम पैसा बेज रहे हैं, साफ कर दे ना उनको अगर आप मार्च 2020 से आज तक का समय देखें, तो बायनलाद जब भी मार्केट सस्ता हुआ है, तो SIP प्लस सब्सक्रिप्शन होके पैसा आया है, और जब भी मार्केट थोड़ा महंगा लगा है, SIP माइनस रिडम्शन होके पैसा आया है, तो निवेशकों की ये जो मेचॉ है, वो हमारी मार्केट का एक फ्लोर बना रही है, ये हमारी मार्केट को लो बीटा मार्केट बना रही है, और उसका सबसे बड़ा असर इस चीश पर पड़ेगा कि हमारी रिस्क प्रिमियम कम हो जाएगी, लोगों की एक्सपेक्टेशन फ्रॉम रिटर्न पॉइंट हो रहा है, तो ये सारे रिटेल निवेश्रकों की मिचुरिटी की वज़ह से है, बिल्कुल रिटेल का तो आप बड़ा पॉर्टफोलिय रिखते हैं, लेकिन सुनेल ये आपके पास बड़े-बड़े पैसे वाले ज्यादा है, राइट, एच नाई जिनको हम कहते हैं, वो क संख्या बहुत बढ़ गई हैं इंडिया में और आशा करते हैं और हम सब खुश होंगे कि अगर ये एचनाई की संख्या और बढ़े, और दूसरी एक बात है कि जो एचनाई हैं, उनके पास जो वेल्थ है, उसका जो बोलते हैं उसकी भी बहुत ज्यादा वेल्थ हो गई ह और अब बढ़ती भी जा रही है, कोई offer for sale आता है, किसी के stock option में पैसा बन गया, किसने company बेज दी, लेकिन है न ये जो H&I community और जो family office community है ये well informed community है, और इनको काफी लोग बोलते हैं ग्यान देते हैं, तो उनका जो कभी-कभी ज़्यादा ग्यान से भी है एक negativeness हो जाती है, I think, I would say that retail investor simple रखता है, वो हर मेने अपना पैसा डालते रहता है, जो large family office है, वो हर दम time करने की चेश्टा करता है, और negative भी बहुत होते हैं, और unfortunately last 2-3 साल में, हर 2-3 मेने में बड़ा जटका आता है, कभी COVID आ गया, कभी Russia, Ukraine आ गया, कभी 5% deal हो गई, कभी Israel Hamas आ गया, तो मेर उनको participate करना चाहिए, उसके इसाब से अभी भी बहुत ही ज़्यादा काम है, उनका, बहुत ही under invested है, और दूसरा का options नहीं है आपके पास, अगर fixed income में 7% में भी लगाते हो, तो 40% तो government of India आपकी partner है उसमें, और real estate भी आदमी कितना खरीदेगा, I think है उसमें काफी गुंजा अब मैं, ये तो मूर माहूल बनाया है, मैंने खाली, अब मैं शो की शुरुआत करता हूँ, आज मैंने थोड़ा सा चेंज किया format, मैं पहले आपसे rapid fire करूँगा, कुछ या, पांच सवाल मैं चुने जो, मैं पांच सवाल जल्दी जल्दी आपसे पूछाँ, आप आराम से आपको कोई भी gift बेजना असान काम है, अनिल भाई, बहुत लोग है ना जीने के लिए खाते हैं, हम गुजराते लोग खाने के लिए जाए, सुनिल जी, मैं मीठा खाता नहीं हूँ, लेकिन अगर आप बोलो तो एक मिठाई तो आपको खानी पड़ी तो सोन पापड़ी, ह जो सुनिल जी कह रहे हैं, वही करते हैं, खाते ही ना, बोक्स कुलता ही ना, सोन पापड़ी का, इसके यार सोन पापड़ी का बोक्स कुलता है, जहां से आता है, इजर से दर निकल जाता है, मधू सर, अभी तो actually मिठाई बंद है मेरे लिए, मेरा resolution एक साल तक नहीं खाना ह पर मैं जब खाता हूँ, तो रस मिलाई मुझे बहुत पसंद है, मैं ने जी एपरल से शुगर बंद करी, लेकिन यह नहीं कि 100% निखानी, मैंने कर रात को भी जिले भी खाई थी, अच्छा, आप नेशनल टीवी पे confess करें यह, गरवाले भी देखते हैं, मुझे पता है, इस वज़े से दिवाली आपको बहुत पसंद है, कोई एक खास वज़े सी, पहले दिवाली इसलिए पसंद आती थी, लोग आपको बक्षीस देते थे, साल मुबारक की, अब इसलिए पसंद आती है कि आप स्वज़नों से मिल सकते हैं, यह एक दो दिन ऐसे हैं, जब पूर I think very colorful, बहुत ही colorful है festival और एक माहूल अलग ही हो जाता है, काफी बार आपको कोई festival मनाना पड़ता है, यह अपने आप मनता है, आप कहां पे भी जाओ, खुशाली का माहूल रहता है, you know, people are well dressed up, families तो obviously साथ में रहती ही है, लेकिन एक, बोलते हैं माहूल ही कुछ अलग हो जात कि दिपावली पसंद आती है, बिकॉज यह माहूल एक बनता है जो जैसे, अभी देखो हम साल भर मिलते हैं, पर इभी दिवाली में आएं आप से मिलने के लिए, तो एक अलग, हमारे को भी एक अलग excitement है, अनिल जी का show है, दिपावली को होंगे, दूसरे नहे टाइप के और खास करके यह पूरी फैंबली एक सांथ मिलके इस फेस्टिबल को सलिबरेट करती है, अग जैसे मेरे मेरे पूरे आफिस को मैं दिपावली के लिए लंच पे लेके गया था, साल में हम कितनी बार जाते होंगे खाने के लिए, पर दिपावली लंच इस वेरी स्पेशल अगे फेस्टिबल बनाया था कि कौन अलग अलग कौन अलग कौनौन। लोग छुटी लेकि घर जाएंगे, या सारे कठे होंगे, या पार्टी होगी, या मिठाई होएंगे, या नए कपड़े होंगे, तो आटोमेटिक लिए सब चीज़ें, अगर किसी और दिन भी करते हैं, तो मज़ा आता है। आप से भी मैं जानता हूँ कि आप बहुत सारी थीम्स, बहुत अलग हटके हैं, जो कोई सोचता नहीं है, जब डीमॉन हुआ तो बहुत जो प्रोमोटर चोर हैं, वो चोरी नहीं कर पाएंगे, जी एस्टी के वक्त आपने का था, पावर वाली थीम, सरकारी कमश्यों की थीम आपने कई सारी थीम्स बहुत पहले चुनी है, तो एक तो यह आप किसी नही थीम्स को पकड़ते कैसे हैं, और दूसरे अब क्या पसंदा है, तो अनिल भाई, बेसिकली क्या है, इसका कोई ऐसा सेट फॉर्मूला नहीं है, यह एक्स्पिरियंस से आता है, तो बात करते रह हैं, कई लोगों से मिलते हैं, हमारी टीम्स भी काम करते रहती हैं, पर मैंने देखा है किर आप थीम्स पकड़ लोना, तो पैसा बनाना असान है, पसी हमारी को जादा फ्लेक्सिबिलिटी है, यह एक तो आपनी मर्जी का खुध राजा हूं, तो यह एक्सी को अंसर अन्सर सेन, यह एक प्रक्राइब को जाएं, पर पता चला पैसा तो नीचे वाले मैंकों में बन गया, जहां वह आठा दददददद गुना हो गहें, वह हमारा दिमाग में को प्रिवेंट कर दिया, वह कैसे ले सकते उसके तो फंडमेंटल मैंच ही नहीं होते हैं, पर वह थीम्स जलती है, तो सब कुछ चल जाता है, तो I have always overemphasized on really identifying the theme, आपको याद होगा, तो साल पहले हम ये infrastructure सब companies के आपके studio में बात कर रहे थे 3-2 साल पहले, पर उससे में कोई नहीं देखता था, अनल भाई, it was, किसको मूँ किसी से बात भी करो, ऐसा लगता था, जैसे कोई गाली दे दिया उसको, तो ऐसे मूँ आदमी फेर लेगा, तो क्या ये कोई company आए, क्या कोई EPC company आए, क्या क ने बड़ा पैसा कमा सकते है, कितने लोगों ने आज सक आपके channel में आके बोलाओगा, सरकारी company को touch मत करना बिल्कुँ, बरावर नहों, democracy है, ये है, ये है, ये है, वो करके, अगर किसी ने बोलना है, जो मैं बोलता था, तो over time cool correct है, लेकिन धाई साल में correct है, अनल भाई, ब मुझे एक कोई बहुत समझदार गोरे ने बोला था, more money is made when worse companies become bad, then good companies becoming better, that is actually been our theme, honestly, that's what I am, we have to buy very very cheap and sell it cheap, you can't wait for them to become expensive, correct, और मेरे को लगता है, जो मेरे सबस्यादा पैसे बने है, वो ऐसले नहीं बने है कि good company ना bad, लेकिन company which was okay had nothing bad and turned out to be good, अब जैसे 2011 में कैसे हो सकता है कि राजीव बज़े, उसको पता हो, जैन को कि वो इजना बड़ा हीरो है, उसको ही नहीं पता तो हमें कैसे पता लगे है, लेकिन बुरा नहीं था कुछ भी, तो मेरा तो simple formula है कि bad को छोड़ दो और बाकी they have to prove themselves, यह आप identify पहले कि हमने good company identify की है, good है तो फिर सबको पता है कि good है, but he should not be bad in any way and then he has to prove कि he'll turn out to be good, अगर आप देखो कि अधिते पुरी कोजी वो banker था, वो city bank में था, इसलिए वो इंड तो बाद में आपको पता लगे के कौन hero निकला है और कौन नहीं, आप लॉंग टम की बात कर रहे हो, मैं बोलना चाहूंगा और दो हटके छीजे, एक मुझे लगता है, something seriously has changed for artificial intelligence and AI in last year, if you see the way the world has changed in last 12 months, I think, तो मुझे यह लगता है कि this is a very very powerful theme, जिसमें बहुत सारा distraction भी हो और बहुत बड़ी वेल्थ बने गे भी, now you can't invest in artificial intelligence, right, there will be hardly any companies, but you have to see which are the companies which are really ahead in the game, which are open to adopting this, which are working on it, and if you look at whether it is House of Tata, Reliance, Mahindra, everyone, backdoor, they are working on it, so there will be disproportionate value creation on people who are little, ahead of the curve, कोई IT company वाला ही मुझे बता रहा था, कि जब तक कि लोग यह discover करेंगे न, कि हमने chat GPT से क्या बनाया, और हम actual आदमिये से क्या बना रहें, तब तक हमारी margin काफी बढ़ गई होगी, और हम तो कमा के निकल चुके होंगे, तो general perception क्या है, that it is very bad for IT industry, that may be true from a 10-year perspective, but need not be true from a 2-3-year perspective, so I think I would watch कि कौन आदमी AI को रियल में implement कर रहा है, that is one, second, मुझे समझ में आता है, जितना जहां पर मैं जाता हूना, this whole issue of carbon neutrality, it's a very very big problem in the world, अभी मैं एले गया था, इतनी घर्मी अनिल जी, you can't believe, that it is LA, right, जब कही जो शुर्दर लें जाओ, इतली जाओ, मैं लाँ ना पंखे, ना AC और घर्मी, अपने को सब जगा ही है, दिख रहा है, it's a problem which is far bigger than what the world is appreciating, and I think in due course of time, there will be recognition and that is started, आज अगर योरोप में आप बोल रहे हो कि कारवन से अगर आप स्टील बनाओगे, मैं आपको import duty लगा दूँगा, what is it telling you? आप टोटल ने आके, अडानी गिरिन में जाके, चार गुना ज्यादा value पे, ऐसेट खरी लिया से, तो these are indications which are clearly visible that the times are there for this kind of companies, और हम तो चुन-चुन के इसमें पैसा लगा रहे हैं, तो हमा a real long term perspective, and I think it's not difficult to find good companies, you can see what kind of return, some of these companies have delivered, in spite of all skepticism, 99% people are still skeptical, so these are my two real long term themes, for the short term, I would agree with Sunil, that pharma is really a space to look, इसमें काफी अंडर पर्फॉर्मेंस हुए है लास दो तीन साल में, और quarter by quarter, काफी सारी कंप्री कंप्री की अर्णी हमको अलरी दिख रही है, and in absolute term, market cap has not gone anywhere, मुझे लगता है USFDA का विजिट वापस चालो हो गया, approval वापस चालो हो गया, पांटपस साल से आत्सा साल के जो कंप्रीयों के अटकी होए, प्लांट थे, approval के लिए, वो प्लांट वापस चालो हो गया, तो मुझे रखते हैं, अगले दो तीन साल में यहाँ पैसा बनेगा, अब मेरे दो rapid fire roll रह गए, जो अलदी से पुछ रहे हैं, चार asset class है, equity, fixed income, gold और property, एक साल में अगली दिवा लेकर, सबसे ज्यादा return, नमर से, किसमें सबसे ज्यादा, नमर 2, 3, 4, निलेश भाई नहीं किया होगा, बट अगर आप dollar, gold और बाकी सब के रुपी return देखे, तो मेरे इस अपस equity, gold, fixed income and property, ओके, सुनिल सर, नहीं exactly गो बाईदा, सेम, very good, मझे सर, और में इस equity, equity and equity, चार रहे, एक से चार लगे, एक समझता नहीं है, ना समझेंगी, कोशिस करना है यह चलेगा कि proposal कितने आते हैं, कहां बड़ा परसद, जी, वही है, जी, वही है, I agree, equity, gold, gold में कहा है कि, बीच में लग रहा था कि 5-6% US interest rate के साथ कैसे gold चलेगा, लेकिन और वो भी मुझे लगता है, I mean, interest rates will be cut, and gold का, यह क्योंकि, यह जब issues होते हैं, अगर interest rate वहां कम हो गया, तो फिर gold भी ठीक हो जाएगा, पिछले 3 साल में, market में, बहुत सारे नए investors आये, especially youngsters भी, और महिलाएं भी, दो-दो sentence में, जल्दे से आपसे, इस दिवाली पर उनके लिए, कोई money mantra, निलेश भाई, there is no future in futures and options trading, be an investor, be an investor, wonderful, I agree with निलेश भाई, money saved is money earned, वाँ, आप तो बोलते option market का देखिये, brokerage, जो STT और जो exchange के चार्ज में, 60-70,000 करोड रुपे का एक पूल है, वो किसी के न किसी के जेब से जा रहे है, बहुत simple है हो, simple है, मजब सार, I would say, believe in India, and be an investor, the real wealth creation, don't look for stock market for income creation, look at stock market for wealth creation, wonderful, very nice, correct जी, लोग जो कहते हैं कि मुझे इतने पैसे बनाने हैं market से, मुझे ट्विटर में भी लोग पूचते हैं, personally पूचते हैं, हम trader बन जाए, मैं कहां तुम अपनी नौकरी करो, और stock market में वो पैसे डालो जो आप नौकरी में save कर रहे हो, that is second thing मुझे लगता है कि लोग अपन 70-80% equities में डाले हैं, उसमें चाहिए थोड़ा underperform भी करें, थोड़ा outperform करें, but that will be bigger, than trying to maximize, मिर भाय भाय भी mutual fund की भाचा बोलने लगे हैं, तो कहतो हमेशे हैं या सकते हैं, मिलकुल, तो आप चारों का बहुत बहुत धन्यवाद, I am sure आज हमारे दरश्कों को काफी कुछ deep deep insight मिली हैं, निवेश करने के तरीकों के बारे में भी, और कहा करना हैं, कैसे करना हैं, आगी के लिए कितना confident रहा है, एक बार फिर से आप सब को दिवाली के बहुत बहुत शुपकामना है, और studio में आने के लिए मेरे साथ शुपकामना है, आपके सारे दर्शकों को, and you continue to inspire and do a good job, God bless, thank you, thank you Mother Ray, Samir sir, निलेश भई और सुनिल sir, आप सब का भी बहुत बहुत शुक्रिया, इस खाश्यों में इतना ही बने रहे हैं हमारे साथ Zee Business पर, नमस्कार. बाजार के दिगर्जों के साथ हम मना रहे हैं कि ये खुश्योंवाली दिवाली हमारे साथ इंगलेश शाह साथ, सुनिल संगानिया जी, मदुकेला सर और साथी समेर अरोडा जी. ब्रेक के पहले मैं आप सबसे दिवाली और आगे के बाजार के डायरेक्शन के बारे में ही पूछ रहा था, मदुसर इस दिवाली से लेकर अगली दिवाली तक हम उपर होंगे, अच्छे होंगे, बेहतर होंगे, ये confidence रखा जाए? अनिल भाई मैं थोड़ा सवाल का दिल से जवाब देता हूँ, ऐसे दिल से ही बात करता हूँ. पर देखें, क्या है, सबसे अपने जो परिशानी रही है, जो निलेज भाई ने बोला, इस वक्त जिसने जितना कम दिमाग लगा है, उसमें उतने ज़्यादा पैसा कमाए है, ये बात सही है, अब ये क्या है, एक्चुलिए डेड़ शानों का जमाना नहीं रहा है, उतना ह नहीं बहुत है, तो हम लोग क्या फाइन ट्यून करने की कोशिस कर रहे है, इस दिवाली से अगले दिवाली तक पैसा मिलेगा कि नहीं बलेगा, आप बताओ, कुन सा इन्वस्मेंट आप अपनी लाइफ में करते हो, अपर्ट फर्म स्टॉक मार्केट, जिसमें आप एक सा के लिए खरीते हो, जाके कोई बांड में बैंक में पैसा लगाते हो, वहां पे भी पांट पर साल का एब दी करते हो, तो वाइफ लुक फर वन ये श्टॉक मार्केट रिटर्न, आइट इस पॉइंट नुमर नुमर टू, मैं खोड आपको बहुआ हूँ, हमने भी अगर हम इंडिया का ताइम है, जिससे भी जाके बात करो, आप आप लंडन के कोई स्टोर में चले जाओ अनिल भाई, बाकी जानी बहुता हूँ, जिस इजब से लोग आपको अभी देखते हैं न वहां पे, कोई इंडियन आया है, रियल में खरीदेगा या, वरसे वहां बड़ी मोटी सी बात है, लास तीन साल में बहुत ज़्यादा पैसा बनाएं, बहुत अच्छे रिटर्न आएं, एक तो डू नाट एक्ट्रा पुलेट, इस टाइप के रिटर्न हमेसा आइंगे, या पचास-पचास, सतर, सतर परसंट साल साल में कमा सकते हो, तो या तो बि इन्वेस्मेंट करके चुप चाब बैठो, मुझे यह लगता है, अभी भी वो अपर्चुनीटी है, और मार्केट के आए, कोई ना कोई, अनिल भाई, अपने शाने बनने से नहीं अपर्चुनीटी मिलती है, मुझे लगता है हम सब हेंड साइट में उश्यार है, बजार तो खुद अपने आप अपर्चुनीटी देता है, अब करोना मैंने और आपने थोड़ी इन्वेंट किया, यह किसको बता था कि जिंदगी की सबसे बड़ी अपर्चुनीटी करोनों के पीछे चुपी हुई है, सही बात है, मिल्कुल, जितना लास थी साल में वैसा लगाय होता है, कुछ नो कुछ होता है, अगर आप प्रिपेर्ड हैं उस समय, तो आप बस इन्वेस्ट करके अच्छी तरीके से बैठ जाओ, सीड बेल्ट बान के, और रेस्ट अब दोर वर्क, दो कंट्री इस दूइं, इकॉनमी दूइं, इन अंत्रपनेर्स दूइं, सो मोटी माथ बेगे इसक्क्राट है कि जाँ है कि, का खरी देंगे, क्या खरी पुरूरी है, वह सुंत का इस बीडेट इस स सवाल बदल ने उसकी हेल्थ भी अच्छी रही और वेल्थ भी बन गई एल्टीक बाद नहीं कैना थोड़ा आप देखिए जब हमने सबने केरियर शुरू किया होगा कि इसने दो चार पांट साल आगे पिछे किया होगा बट इसने जो भी पॉजिटिव रहा है अल्टीमेटली वेल्थ तो उसी कही बना है और बीच में कितने इसने से जिसमें सही में डर लगता था ऐसा नहीं कि हम में सबको लगा होगा डर कोई हर समय पे लेकिन बने रहे एकॉनमी को देखते रहे ग्रो होते रहे और बने रहे अब ही आप यह देखिए लास्ट दस साल में जो यह प्रिजेंट गॉवर्मेंट जो काम कर रही है पहला पांच साल तो चला गया उनका सफाही में तो जो बैंक में नपी थे उसको क्लीन किया जी एस्टी लाए जो बिल्डिंग ब्लॉक्स वो पहले पांच साल में सेट किय अगले पात साल में से जो चार साल हुए है अभी दो साल करोणा ले गिया लास्ट के दो साल में जो ग्रोथ और डेवलप्मेंट की जो बाते हो रही है जो मैनिफेक्टरिंग है पी एलाइ स्कीम है आज एपल यहां फोन बना रहा है टेसले हैं गाड़ी बनाने की सोच रहा तो पहले तो क्या होता है आप हमारे खुद की जिंदेगी देखेंगे अपने सब की पहला इंकम जाता है रोटी कपड़ा मकान में पहले आपको पेड़ भरना है कपड़े लेने और घर खरीदना है जो बाद में जो पैसा बनता है उसी को आप कंजम्शन और वॉंट जो बलता है नेड से वॉंट और जो भी एकॉनोमी नेड से वॉंट की तरफ गई है उसमें भयंकर ग्रोथ हुई है ग्रोथ आएगी तो अपने बजार में पैसा बनेगा लेकिन जैसा मदू ने का I think return expectations को आपको थोड़ा संभालना पड़ेगा क्या हो बिल्कुल लोगों को है ना वो return चाहिए equity वाला safety चाहिए FD वाली दोनों का combination मिल जाए तो क्या लाइट है साल का return एक दिन में चाहिए equity वाला भी नहीं है बिल्कुल अच्छा मैं आपसे अनेल जी मेरी बात को substantiate करने के लिए मैं बता रहो जिए शानागिरी की बात पब्लिक ली आपसे दिल लगा हुआ है अपने खुद की मिस्टेक मैं बचाता हूं आपने बहुत जमाने पहले सबने मिलके डिवीज लिबाटरी इडेंटिफाई कि एक सो चाजीस रुपे के भाव में पब्लिक इशू आया पहां दस तक का फंड का डाल दिया 200 रुपे म कम सकम पंदरा सो गुना पैसा होता पंदरा सो गुना पैसा होता तो बीस साल मेहनत करके एक्चुली पैसा गमाया है कुछ नहीं है यह बात सही है कि आइडेंटिफाई सब्सक्राइब करते हैं कि सपोज अगर हम तीन मेने तक ऑफिस जाए नहीं उसका मतलब ना कोई खरीदे ना कुछ बेचें तो रिटन जादा होती है अबने को लगता है ने छुटी की दिवाली में दिल से अवाज निकल निकल आज तो आज आप सब लोग एक दम फुल के बोल रहें बिलकुल जो दिल के मतलब बिलकुल एकदम वो फ्री फ्लो वाला बाब अच्छा एक चुकि दिवाली पर रिवाज है प्रथा है हम जानना समझना चाते हैं इंडिया में क्या चलेगा तो एक तो ये मुझे लगे ही उस सवाल मुझे से जवाब आएगा समीर सर तो रह नहीं सकते हैं डाये लोग आ नहीं है अच्छा एक तो मैं ये जाना है कुछ ऐसी नई थीम जो आपको लगता है कि कुछ ये नया बड़ा हो सकत है इंडिया में यहां से या फिर कोई सबसे स्ट्रोंग थीम और उसके अलावा आपको जो पसंदा है सविर सर आप शुरुआ तो हर बारी पहले दो में अलग थीम सी टेक फिर इंफरा टाइप चीजे थी लेकिर उसमें पर जाते हैं इंड में इसलिए अब मैंने चेंज कर अब मैं कहते हो 40-50 स्टॉक साब लीजिए मोटा माटी सिमिलर वेड भी चल सकता है और तो हमारा थोड़ा सा सिमिलर नहीं होता है उपर वाले 6-7 परसेंट हो और उसका भगवान का नाम लीजिए अच्छा उसमें यह एक एक प्रिसाइस टाइम करने से कि यह वाली थीम है क क्योंकि हम फंड की बात हो रही है नॉट इंडिविजुल की तो फंड में एंड तक पैसे आ रहे होते हैं अगर हमने 2005 वाले को बोलें के देखा हमने कितने पैसे बना इंफरा में लेकिन कोई बंदे आ गया होंगे 2007 के बिगिनिंग में या middle of 7 के वो कहते हैं हमारे तो कोई मैंने बंद कर दिया का अब मुझे चाहिए consistency था कि investor भी शाद रहे एंड में I have shown so many times कि आपको आज तक हमारे mutual fund industry में या मेरे भी returns जो 150th stock होता है index है उसका return भी नहीं मिला मुझे खाली 2 साल 18 सालों में वो return मिला है जो 150th stock from the index gave that year जैसे last year market अपती 4% जो 1.500 best performing stock था वो 16% किसी ने मनाया last year mutual fund ने यह हर साल का मैंने दिखा है हमारा मेरा मेरा अपना खाली 2 साल हुआ 18 सालों में इसका कहने का मतलब है इतनी जादा है वो precise करने की रहती रही है जब 500 stock था आज तक हम पहुंच नहीं पाए उसकी perform क्योंकि जो 150th stock है वो 30 से 40% बीट कर रहा है index को इस इस लिए मैंने चेंज कर दिया style from तो आपने सिस्टेम में चालिस 50 stock लो और भगवान का नाम लो तो धूंड रहे है ना मेरा मतले एक theme की बात नहीं है उसमें कर लो आप तो value भी ले ले लेंगे growth भी ले लेंगे सब angle cover करो तक रात को netflix देखते वेकर तकलीफ नहीं हो अप 30 में क्यों डग जाएं आपर आप से लो यह स्टोरी इस वक्त मार्केट में अनिल भाई गदे और घोड़े दोनों दौड रहे हैं तो अगले साल की theme हो गए कि आप घोड़ों पर बैट लगाई है गदों पर मत लगाई है पिछला साल गदे दौड़ गए तकदिर की बात ह अच्छे प्रमोटर की कंपनी में निवेश करिए अच्छे वैल्यूएशन पर अच्छे दाम पर निवेश करिए जो चल रहा है उसी को सिकंदर मत मानिये बहुत सारे ऐसी काउंटर से जहां पर फ्लूटिंग स्टॉक बहुत ही लिमिटेड है और उसे कंट्रोल करके बहु कुछ भी छप रहे हैं तो यह मुमेंटम वाला निवेश मत करना नेक्स साल के लिए हम भी अवाइट कर रहे हैं और आपसे भी वही हिदायत देंगे कि आप अवाइट करिए क्या पसंद क्या है आपको इंडियन मार्केट में से जैसे समीर भाई ने बता है राइजिंग ट कोट से बचके रहे हैं तो अपनी नाम में छेदना हुआ है मतलब घोडों पर बैट लगाते हैं वो रेस चीत जाहेंगे गदों पर नहीं लगाएंगे बस आपकी स्टॉक पिकिंग एबिलिटी सीखना चाते है निलेश भाई बोल भी रहते तो आपको तो कुछ ऐसा नया क्योंकि आप मैंने कई सारी थीम ऐसे देखें तो आपने समय से पहले बहुत बहुत आइडेंटिफाई किये बहुत जादा जल्दी भी आइडेंटिफे करने में मुकसान है ठक जाते हैं ठक जाते हैं ठीक बात है और इन बिजनस वेर एवरी मन्त एवरी क्वार्ट पर्फ पुसरा है न घदा है के गोड़ा है वो साल दो साल बाद में पता चाहते हैं हमारी भी प्रब्लम है जिस एक्सपर्ट को हम बुलाना चाहते हैं चैनल पर वो आना नहीं चाहता है जो आना चाहते हैं हम बुलाना नहीं चाहते है चलाना 24 गंटे का चैनल है मैं तो चाहँ फोलियो 100% होना चाहिए, बट कहा ना कहा आपको call तो लेना पड़ेगा, ने तो आप outperform कैसे करोगे, और अगर आप call नहीं लोगे, तो फिर तो investor index fund में invest करते का रही, तो मुझे पता नहीं है भी अगले साल, इस भी pharma for the next one, two years अच्छा लग रहा है, लेकिन मुझे लगता है अगर आपको 5-10 साल का view अगर लेना इंडिया पे, और मैंने करान कभी-कभी जल्दी होने में नुकसान भी होता है, तो देखो इंडिया में 140 करोड लोग है, उस में से 1-3 की income 6 लाग रुपे से उपर है, 2-3 विचारा रोटी कपड़ा मकान को तरस रहा है, वो खाली need है, ये 1-3 के पास कुछ want है, ये proportion भायंकर रूप से change होने होने है, और बहुत जल्दी change होने है, चेंज होगा, आठ नो साल में 100 करोड लोग ऐसे होंगे, इनकी income level will allow them to have some want, अज यतना बड़ा मॉल खुला है इंडिया में, one of the best malls, मॉब बचानी है, और आप कोई भी दुकान में जाओ, आपको गुसने की जगा नहीं है, तो consumption तो हो रहा है, और consumption अलग जो मैंने कहा ना, अलग products में हो रहा है, I think next 8-10 years, this is going to be a huge theme, और अनियल जी बहुत आशाम रहता है, जो दुनिया में दूसरे देशों में हुआ है, वो इंडिया में legitimately होना ही है, क्योंकि भगवा बढ़ेगी, वैसे वैसे इच्छा है, पूरी होगी, I think that would be a very strong theme, लेकिन मैं गुला ना, आज बहुत जल्दी है हो, पांदर साल के अगर आपको खिलना है, तो over a period of time, आपको opportunity मिलती जाएगी उसमें, और वहाँ पे growth will be phenomenal, अब देरे जरे चादर बढ़ी हो रही है, पहले चादर ही छोड़ी थी, सिकुर्ड के सोना पड़ता था, अब यह आपका income भी है और आपको spend करने की इच्छा भी है, तो दोनों है, बिल्कुल ठीक बढ़, तो निलेश भी आपको अगर इन तीनों में से किसी से कोई gift लेना हो, लेना हो, तो आप चाहें जिससे भी ले सकत है, अच्छा, पैनल के बाहर भी आपकी किसी से इच्छ है, तो मांग ले, आपको क्या gift चाहिए इस दीवाली पर, तो यह तीनों किसमत के बहुत धनी है, तो समीर भाई से उनकी हाजर जवाब भी मांगूंगा, आप उन्हें कोई भी balling करिये, वहर ball को चोका च्छका मार स तो सही, बिल्कुल, सुनिल भाई से उनकी stock picking ability मांगूंगा, यह हमारे mutual fund के एकदम जाने माने stock picker है, बिकोज सुनिल से stock picking मिल रही है, तो फिर मदू भाई से उनकी spirituality मांगूंगा, अश्या, मुझे लिगा मदू भाई से के पैसे लिए, पैसे लेके वोने stall लेनेंगे, सु मैं भी यह सोचा, मैंने का सुनिल जी के बता है, बिस टोक करें लिए मदू भाई से पैसे, wonderful, सुनिल सर, बहुत क्लियर है, आप से भी और समीर भाई से भी कैसे खुश रहने का और कैसे हस्ते रहने का, I think it's a quality, समीर भाई अब तक तो ठीक है, अब दूसरों का पैसा पहले तो FI's वालों था, लोकल वालों पर प्रेशर ज्यादा होता है, I think निलेश से obviously, जो simplicity से retail को समझा सकते हैं, I think it's a quality, बान सकते हैं और समझा सकते हैं, और I think जो mutual fund में जो growth हुआ है, उसमें obviously, सब का साहते हैं, बट निलेश भाई ने भी रीटेल को काफी अच्छे से स street smartness, और जो बलते हैं, बड़ा करने का जिगर, I think वो मेरे में अब भी भी नहीं है, 20 साल से में मधु को जाना है, ये बात है, मधु सर, I think question ये है कि, किस से कोई, क्या gift लेना चाहिए, सबसे पहले आप से, जो सुनिल ने बोला, कैसे खुश रहना, कैसे spontaneous होना, right, कैसे positive होन मैं देखता हूँ, अन्य जी, मीडिया में ऐसे लोग बहुत कम मिलते हैं, जो एकदम positive महुल में रहते हैं, मैं आपको देखता हूँ, इबन आकर आप, जिस दिन मंदी में भी रहते हो, उन्हों भी खुश हो के दिखाते हो, तो लॉग शॉट होने हैं, ब्लड प्रेशर ब में आपको एक ऐक अच्छा शेर पकाड़के कैसे दस बीस, तीष साल तक उसके कखे जह सकते हों, you know, दिनच बाइं, झाल भी खुर काड़की शॉट हूँ, ए कि अять अजिक में पुर जिसके कड़े हो, तो खुश हूँ, दो कि प्रेशिया हूँ, घज करन न कि अब भूसनी चाहिए भास, I think I'm very happy to be his friend and brother and we have grown together for last 25 years, it's too late to ask for anything, just his friendship is good enough. सबसे ज्यादा, मैं बोलतों सब कुछ मांग लिए एक्छे लिखा लिए दोस्ते बोगे लिए जाना, जी निलेश का तो मैं बोड़े सालों से टीवी में देख रहा हूँ, काम, मैं तो पुरा opposite side हूँ, excited, थोड़ी बहुत कामने भी होनी चाहिए, वैसे कोई बुरा ही नहीं तो इसलिए that if it all is different, सुनील का क्या है कि मैं तो इसके एक debate याद कर रहा हूँ, एक कोई debate हुई थी money control में या किसी में जिसमें है, किसी एक fund manager के साथ debate हुई थी, तो तब से मैं देखा कि openly आप जा के कैसे समझा सकते हो, जब याद आया, इस तरह बिल्कुली चल रही है कहान तो वो करने के लिए भी वो चाहिए, ऐसी चीजें जो कि हम अपने ना, इनके साथ नहीं करेंगे, उधर नहीं करेंगे, so you have to stand with what you believe in and all that, very good, and Madhu तो मुझे रोजी advice करता है, बिचारा है, तो इसे और क्या ले, इसने मुझे बोला कि आप 40 cities में, पता रही 50 cities में जाओ, ये इसमें से 50-30 कर ली है, वो सब का, मैं अपने आप सोचता है, लेकिन टाइम लगता है, पहले पहले ऐसी advice मिल गई टाइम पे, तो ऐसी चीजें तो Madhu के साथ बड़े सादों से मिल रही है, बिल्कुल चलिए, तो आप सब लोग एक दूसरे से कुछ ने कुछ सीखते हैं, ल लोकल भी, ग्लोबल भी, निलेश भई, आपका वीव क्या है मार्केट को लेकर, बस हमारी मार्केट और एकनोमी ना, हमारी क्रिकेट टीम की तरह बिहेव कर रही है, बस वेसा ही चाहिए, इसमें सारी चीजें आ गई, बैटिंग अच्छी है, बालिंग अच्छी है, फिल् पर आगया है, जहां एक्सपिरियंस आपकी लायबिलिटी बन रहा है, हम लोग सस्पिशियस नीचर के है, बहुत बार चोटे खाई है, तो आज सारी चीजे इतनी अच्छी लग रही है, तो हम यह ढूंडने के कोशिश कर रहे हैं कि क्या बुरा हो सकता है, क्या बुरा हो रहा है, यह बात सही है, बिल्कुल सही कर रहा है, तो मेरे इसाब से तो यह ट्रूली भारत का अमरितकाल है, हर तरीके से हम बहुत अच्छी पोजिशन पर है, और एकनौमी अच्छा करेगी तो आज नहीं तो कल मार्केट में वो रिफलेक्ट करेगा ही, बात सही है, बिल् में ले लो, चाहिए रूपीज में ले लो, 20-25 यह में भी इंडिया नमबर वन रहा है, अगर आप बड़े-बड़े पूल्स देखें, यूएस, यॉरॉप, एशिया, जपैन, इमर्जिंग मार्केट टाइप, लेकिन उन्हीं नमबर्स को आगे सोचने के लिए, कॉन्फि नमबर्स को निए में लो, टो पूचेंगे कि, लेकिन वाजार के लिए, यूए यूए तो एक और इंटर्सिंग चीज है, वो पूछेंगे कि, इस दिवाली पर एक ऐसी नई थीम क्या सोची है जो थोड़ी अनेक्स्प्लोर्ड हो अनाइडेंटिफाइड हो लोगों नाभी तक जिसके बारे में ज्यादा सोचा देखा नहीं हो कौन सी ऐसी थीम सेक्टर को यह साथ कुछ एक्षिन हो सकता है इस दिवाली के बाद अगली झाली के एक में ज्याद थाए對啊 कि भूorkोन धिमेन उनाई रीमragenयोर को यहाली किम्न एक भर में हो यहाद हो दो है कि अमीछ हो गौन है।